तो आज कल एक बीमारी बड़ी तेजी से फैल रही है वो है बिना बज़ा हेडलाइट फ्लेश करने की और अब तो इस चीज के उपर कई सारे मिम भी बन चुके हैं इसका कोई भी लॉजिकल रीजन देना बड़ा मुश्किल है पर जब आप रोड पर जाएंगे तो अपने आप ये बात खुद भी देखेंगे तो बिना बात के हेडलाइट फ्लेश करने की बिमारी एक ऐसी चीज है जो सामने चल रहे डाइवर को परशान करती है और रियर व जरूरी भी है क्योंकि जैसे को तैसा करना भी कभी कभी जरूरी हो जाता है तो मीम तो आपने काफी देखें हैं चाहां इवन दिखाए गए कि प्लेन अगर कोई क्रेटर डाइवर चला रहा हो और पाइलेट बन जाए तो आसमान में भी फ्लेश मारेगा पर इस वीडियो म लाइट किसी भी लेन से शांती से निकल कर आगे जा सकता था पर वो बिना वज़ा आल्टो को फ्लेश देता है और आगे क्या होता है वो आप वीडियो में देखिए तो आल्टो ने यहां पीछे से डिसको लाइट ऐसी चमकाई कि क्रेटा को फ्लेश बंद करना बड़ा और नहीं उसे कुछ दिखा और जैसे को तैसा यहां मिला अब किसी भी कार का स्टांडर्ट फीचर यह नहीं होता है और आल्टो में तो पावर विंडो भी एक लक्शर क्या होगा और अल्टिमेटली आल्टो ट्रावर ने कुछ ऐसा सिस्टम अपनी गाड़ी में लगवा आया कि भाई ने सिस्टम ही फाड़ दिया तो बिना वज़ाश देना या सिंगल लेन रोड पर हाई बीम पर बंद करें और अपने साथ दूसरों का भी खयाल रखे लोग भ्रहमास्त्र लेकर गोम रहा है आपके सोचने इस वीडियो के बारे में कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको भी कोई क्रेटा वाला फ्रेश चमकाता मिला है चलता हूं मैं मिलूँ आपसे चल्दी एक नए वीडियो के साथ तिल टाइम दिसमी साइनिंग जहन